नमस्कार दोस्तों, B K Education में आपका स्वागत है। तो आप सभी के लिए एक महत्वपूर्ण खबर आ रही है यहाँ पर UPSSSC कार्यालय से। और जैसा कि आप लोग को पता भी था, मैं पहले भी एक वीडियो बना चुका और बताया भी था कि विशाल धरना जो है वो 25 अक्टूबर 2024 को UPSSSC कार्यालय पिकअप भवन पर वहां पर जो है ये धरना चलेगा सुबह 10 बजे से 25 अक्टूबर को। तो काफ़ी संख्या में वहां पर लोग गए भी थे, काफ़ी जो है देखे मेरे स्टूडेंट भी कई कमेंट भी किए, हमें मैसेज भी किए कि वहां पर पहुंच चुके हैं। तो वहां से बात क्या निकल के आई, क्या सचिव ने, सचिव जी ने क्या वहां पर बताया सचिव महोदय ने, तो उस पर भी हम पूरा बात यहाँ पर करेंगे, क्या क्या चीजें वहां पर निकल के आई, कैसे क्या हुआ। देखिए, सुबह 10 बजे से वहां पर धरना स्टार्ट था और बहुत सारे लोग वहां पर इकट्ठा हुए और शांतिपूर्ण तरीके से वहां पर धरना हुआ। और वहां पर क्या हुआ कि सचिव तो सचिव जी ने मिलने तो नहीं आए स्टूडेंट से, लेकिन ये डिमांड मतलब उन्होंने कहा कि पांच लोग आकर मिलें और बातें अपनी रखें जो भी है। तो इसमें क्या हुआ कि आठ आठ लोग जो है मिलने के लिए गए और वहां पर मिले और मिलकर जो उससे बातें निकली वो निकली क्या, उनका क्या कहना था, मैं एक एक चीज़ों को पॉइंट वाइज यहाँ पर नोट करके आपको बता रहा हूँ। और ये जो बातें कहे हैं सचिव जी, इनकी बातों में कितनी सच्चाई है, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि कोई चीज़ कहते हैं तो वो होता नहीं है, तो वो भी हम आपको हो सकता है कि उस फैक्ट को ध्यान में रखते हुए सचिव जी ने ऐसी बातें कही हों, तो वो भी मैं आपको फैक्ट भी लास्ट में जरूर दिखाऊंगा। और UPSSSC JE भर्ती का जो एग्जाम डेट है वो कब हो सकता है आपका एग्जाम, उस पर भी हम बात करेंगे, ठीक है। और जो भी अदर एग्जाम के टाइपिंग वगैरह हैं उस पर भी हम बात करेंगे, सभी चीजों पे बात होगा। तो सबसे पहले आप वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर कर दीजिए, ठीक है, ताकि सभी को जानकारी मिल जाए और अपनी पढ़ाई शुरू कर दें, ठीक है। चलिए तो आइए यहां पर देखते हैं। तो यहां पर कुछ मुख्य बातें हैं जो मैंने पॉइंट वाइज लिख रखी है, तो एक एक करके मैं समझाता हूं और हर एक चीजों को बताता हूं। तो ये जो UPSSSC सचिव जो है महोदय जी द्वारा ये कहा गया है, क्या कहा गया कि एक एक पॉइंट मैं बता रहा हूं आपको। उनका ये कहना है कि पेट 2024 नहीं होगा। इसका मतलब ये नहीं समझिएगा कि पेट खत्म हो गया, ठीक है, ऐसा नहीं है, ऐसा कोई नहीं स्टेटमेंट दिया गया। सिर्फ पेट 2024 नहीं होगा। अब ये नहीं होगा तो अभी नहीं होगा, बाद में होगा, ये कुछ क्लियर नहीं है। लेकिन फिलहाल जब तक ये सारे एग्जाम नहीं हो जाते तब तक पेट 2024 नहीं होगा। उसके बाद होगा, वो क्या होगा वो अभी ये नहीं क्लियर किया गया है, ठीक है। बट पेट अभी जो कुछ लोग तैयारी कर रहे थे कि हाँ अभी पेट देंगे हम, तो वो अभी नहीं होगा, ऐसा उनका कहना है सचिव जी का। तो ये इस पर बात हुई।
तो नई वैकेंसी पर क्या उन्होंने कुछ बताया? नई वैकेंसी पर उनका ये कहना है कि लोअर पीसीएस की वैकेंसी आएगी नवंबर लास्ट में भी हो सकता है आ जाए या दिसंबर में, लेकिन लोअर पीसीएस की जो भर्ती आएगी वो पेट 2023 से ही आएगी, ठीक है, ऐसा उनका कहना है। तो ये दो खबर मेन है, एक खबर मेन ये है कि पेट 2024 नहीं होगा और दूसरा ये है कि लोअर पीसीएस से जो है वो न्यू वैकेंसी आएगी। बाकी अगर कहें लेखपाल की वैकेंसी तो वो अभी नहीं आने वाली, इसकी कोई खबर नहीं है। और कहेंगे कि कुछ अदर वैकेंसीज का उसका भी, भी कोई खबर नहीं है, सिर्फ एक वैकेंसी का। और इसमें भी शायद ये भी कहा गया कि लगभग हजार पोस्ट तक आने की चांसेस हैं। अब हम बात करते हैं एग्जाम कैलेंडर पर। एग्जाम कैलेंडर के संदर्भ में पूछा गया कि कब से एग्जाम शुरू होंगे, तो उनका यह कहना है कि एग्जाम एजेंसी के चयन होने के बाद जो है आपको जो है एग्जाम डेट मिलना शुरू हो जाएगा। ये मैं पहले भी वीडियो में कह चुका हूं कि जब तक एग्जाम एजेंसी का चयन नहीं होगा, मैं एक व्हाट्सएप ग्रुप में भी डाला था, तब तक नहीं डिसाइड किया जा सकता कि एग्जाम कब होगा डेट, ठीक है, क्योंकि एग्जाम एजेंसी और बोर्ड बैठकर तय करेगा कि किस किस डेट पे एग्जाम हो, ठीक है, क्योंकि जिसको काम कराना है तो वो, वो तो होना जरूरी है ना। तो क्योंकि अभी एग्जाम एजेंसी का जो चयन चयन है वो अभी पेंडिंग में है, ठीक है, अभी क्या है वो पेंडिंग प्रोसेस है, अंडर प्रोसेस है, उसको भी हम अभी आपको दिखा देंगे, ठीक है, इसी वीडियो में। लास्ट नवंबर से जारी होने लगेगा ये, ठीक है। तो इनका ये कहना है कि जैसे एग्जाम एजेंसी का चयन हो जाएगा तो लास्ट नवंबर यानी कि हो सकता है कि 20 नवंबर के बाद जो एग्जाम होने हैं आगे के, उनकी डेट आनी शुरू हो जाएंगी। अब ये एग्जाम कैलेंडर एक साथ सभी एग्जाम का नहीं आएगा, ये भी ध्यान रखिएगा। जैसे चार पांच एग्जाम का आ जाएगा, जो अगले महीने में होना रहेगा वो इस महीने में आ जाएगा, फिर अगले महीने में जो होना रहेगा वो, यानी एक महीना पहले, ये भी कहा गया है कि एक महीना पहले आपको सूचित कर दिया जाएगा कि आपका एग्जाम कब होगा, ठीक है। तो ज्यादा समय नहीं रहेगा पढ़ने के लिए, ये भी उनका कहना है। यह भी उन्होंने एक डेट दिया है कि 1 दिसंबर 2024 के पहले यदि एग्जाम डेट आना नहीं शुरू हुआ तो आप लोग दोबारा आके यहां पर मिल सकते हैं हमसे, ठीक है। लेकिन मैं ये आश्वासन दे रहा हूं कि पूरा 1 दिसंबर 2024 से पहले एग्जाम डेट आना शुरू हो जाएंगे, जैसे बीपीओ का ये सब। और सबसे पहले इनका ये कहना है कि सबसे पहले हम 2000 जो 2022 पेट से वैकेंसीज आई हैं पहले उनके एग्जाम शुरू कराएंगे, फिर जैसे उनके खत्म होंगे फिर पेट 2023 की वैकेंसीज के एग्जाम जो है कराए जाएंगे। अब रही बात की इसका मतलब पेट 2022 में कंप्लीट होने में, देखिए लास्ट नवंबर में आएगा तो हम ये मान के चलते हैं कि दिसंबर, मिड दिसंबर, यानी कि मिड दिसंबर से आपके एग्जाम होने शुरू होंगे, यानी कि पेट 2022 वाले जो स्टार्टिंग में है, ठीक है।
अब आधा दिसंबर तो मान के चलिए दो चार एग्जाम हो सकता हो, हो जाए, कोशिश यही है इनकी, कहना यह है। बाकी फिर जनवरी में एग्जाम होंगे, ठीक है। तो पेट 2022 जनवरी में खत्म हो जाए। और यह भी कहना है कि जैसे पेट 22 खत्म होगा वैसे पेट 23 वाले जो भी एग्जाम हैं वो भी शुरू हो जाएंगे, यानी कि फरवरी से एक शुरू हो जाएगा पेट 2023। ये हम मान रहे हैं कि फरवरी शुरू हो जाएगा, क्योंकि उनका कहना है कि पेट के 22 खत्म होने के जस्ट बाद शुरू हो जाएगा। तो पेट 23 शुरू हो जाएगा। तो जब पेट 23 शुरू हो जाएगा तो इसका मतलब है कि अगर हम जेई पर बात करें तो जेई एग्जाम आपका जो है ये मार्च में जाएगा, मार्च 2025 में। और यहां पर बात करते हैं, अच्छा ये फैक्ट भी अभी मैं आपको दिखा रहा हूं किस आधार पर सचिव जी ने बोला होगा, ऐसा मैं फैक्ट के साथ बात भी दिखाऊंगा आपको। junior assistant typing की अगर बात करें, कुछ ही टाइपिंग अभी रुकी हुई है, तो ये कहना है कि छठ के बाद नवंबर में इसकी डेट मिलना शुरू हो जाएगी और टाइपिंग उसके बाद होना, यानी कि हो सकता है कि टाइपिंग लास्ट नवंबर या स्टार्टिंग में फर्स्ट वीक दिसंबर में ही शुरू हो जाएगी आपकी। जो भी टाइपिंग वाले स्टूडेंट है उनको भी बता दीजिएगा आप लोग। अब हम बात कर, इतनी सारी चीजें उन्होंने कही हैं, बाकी और क्या कोई बता रहा है वो हो सकता है कुछ चीजें बहुत लोग जोड़कर बताएं, लेकिन इतनी मेन फैक्ट चीजों पर बात हुई। अब देखिए इन बातों, इन सब चीजों में कितनी सच्चाई है एग्जाम कैलेंडर पर और junior assistant typing पर। तो यहां पर यह भी कहा गया कि जब तक एग्जाम एजेंसी का चयन नहीं होगा तब तक कुछ नहीं उसके पहले होगा। तो एग्जाम एजेंसी के चयन होने के बाद उन्होंने कहा है लास्ट नवंबर तक। आइए हम बात करते हैं कि एग्जाम एजेंसी जो चयन हो रहा है उस पर क्या अपडेट है। तो सबसे पहले यहां पर मैं आपको ये दिखा रहा हूं ई टेंडर जो आपका जारी हुआ था और ये शॉर्ट टर्म टेंडर था, मैं भी ये भी बताया था आप लोग को। तो यहां पर जो टेंडर जारी था, टेंडर आईडी आपको दिख रहा होगा, ठीक है। इसमें जो प्रोसेस है वो यहां तक हो चुका है। यहां तक देखिए स्टेज में process first, process second start हो गया है। प्रोसेस फर्स्ट में क्या है, टेक्निकल बिड ओपनिंग हो चुकी है, ये क्लियर है, स्टेटस देख लीजिए। टेक्निकल इवैल्यूएशन भी हो चुका है, ठीक है, कि क्या क्या चीजें उनकी टेक्निकली चीजें वो उसका इवैल्यूएशन होके और इसमें कुछ कंपनियों को एक्सेप्ट भी कर लिया गया है। सुनिएगा भी ध्यान से सारी चीजों को पहले, फिर हम बात करेंगे फिर, ठीक है। अब देखिए यहां पर सेकंड ये भी हो गया। उसके बाद जब सारी टेक्निकली चीजों को देखकर एक्सेप्ट किया जाता है कुछ कंपनियों को, तो उसमें जो कंपनियां एक्सेप्ट की गई हैं टेक्निकली, उसमें कंपनियों में अगर हम बात करते हैं जो ऑफलाइन एग्जाम कराएंगे उसकी अभी हम बात कर रहे हैं, ठीक है, और आप लोग का एग्जाम ऑफलाइन ही होगा। तो यहां पर नौ कंपनियां ने क्या किया, टेंडर को फिल किया था और नौ कंपनी में टोटल चार कंपनियों का जो है वो एक्सेप्ट हुआ है, टेक्निकल एक्सेप्ट है ये, ध्यान रखिएगा। टेक्निकल का मतलब यही है कि इनके पास रिसोर्सेस हैं कि नहीं एग्जाम कराने के लिए, सारी चीजें हैं कि नहीं, वो सारी चीजें अभी देखी जा रही हैं। तो चार कंपनियों का जो है वो टेंडर एक्सेप्ट हुआ है, ठीक है।
अब ये जो नेक्स्ट प्रोसेस है, ये नेक्स्ट प्रोसेस कब स्टार्ट होना था ये आप देखिए पहले, कौन सा, ये वाला जो ये फाइनेंशियल बिड ओपनिंग था, ये स्टार्ट जो ओपनिंग इन प्रोग्रेस दिखा रही है, ये कब से स्टार्ट हुआ है? ये अभी कल से ही स्टार्ट हुआ। कब से? कल से। देखिए जो ये टेंडर आया था तो यहां पर ये क्राइटेरिया डिटेल्स दिया हुआ था, ठीक है। क्या दिया हुआ था कि पब्लिश डेट 27 सितंबर को ये जो है ये टेंडर निकाला गया था और इसमें जो बिड सबमिशन स्टार्ट डेट था वो 27 सितंबर ही था। और ध्यान रखिएगा यहां पर बिड ओपनिंग की जो डेट थी वो 5 अक्टूबर की थी। सोचिए 5 अक्टूबर को बिड जब ओपन किया गया, बोली ओपन किया गया, जो लोग टेंडर फिल किए थे एक तरह से, तो वहां पर अभी तक जो निकल के आया यानी कि 5 तारीख से लेकर और आज मतलब अभी तक ये इतने काम हुए, 5 तारीख से लेके अभी सिर्फ इतने काम हुए हैं। और जो ये बिड फाइनेंशियल बिड ओपनिंग हुई, फाइनेंशियल बिड मतलब अब पैसे उसे की बात होगी जो भी, तो यहां पर देखा जाए अगर तो इसमें इसकी डेट दी गई थी 24 अक्टूबर को। देखिए यहां पर दिया था, पहले ही दिया है शाम 4 बजे। तो अब ये फाइनेंशियल बिड ओपनिंग हुई है 24 अक्टूबर शाम 4 बजे। अब इसमें भी कम से कम 10 से 12 दिन लगते हैं कम से कम फाइनेंशियल वाला डिसाइड करने में। अब देखिएगा जरा, अभी फाइनेंशियल बिड ओपनिंग हुई है, अब फाइनेंशियल इवैल्यूएशन होने के साथ साथ आ, ये तो मैं जो उसका टाइपिंग वाला बताने लगा, ये देखिए अभी ये फाइनेंशियल बिड ओपनिंग हुई है, ओपनिंग इन प्रोग्रेस दिखा रहा है, और ये 24 अक्टूबर शाम 4 बजे स्टार्ट हुआ। तो फाइनेंशियल इवैल्यूएशन की अगर हम बात करते हैं तो यहां पर ये टाइम लेगा। कितना टाइम लेगा? मे भी हो सकता है 10-15 दिन। हमको ऐसा लगता है कि ये दिवाली बीत जाएगा, ठीक है, ये कंप्लीट होने में। उसके बाद फिर एओसी होता है। जब ये फाइनेंशियल इवैल्यूएशन, जैसे अभी 4 कंपनियां सेलेक्ट हुई हैं तो चारों एग्जाम थोड़ी ना कराएंगे, एक ही दो को देना है किसी को, मान लो एक को पेंडिंग में रखें एक को देंगे, हो सकता है ऐसा। तो यहां पर क्या है कि ये फाइनेंशियल इवैल्यूएशन में चार कंपनी का फाइनेंशियल इवैल्यूएशन किया जाएगा, उसमें से किसी एक या दो को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। वैसे दो ही को शॉर्टलिस्ट किया जाता है, इसलिए कि एक को सेकंड प्रायोरिटी पर रखा जाता है और फर्स्ट को फर्स्ट पर, ठीक है। तो यहां से जब फाइनेंशियल इवैल्यूएशन में भी पास हो गई कोई दो कंपनी मान लीजिए, तो इनमें अब एओसी दिया जाता है, उसमें भी पांच से दस दिन लग सकता है। एओसी का मतलब होता है अवार्ड ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। एओसी का क्या मतलब? अवार्ड ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, यानी कि इनको अब कॉन्ट्रैक्ट प्रदान कर दिया जाए और ये अपना काम अब करें फील्ड में, जो भी काम है जिसके लिए टेंडर भरे हैं। तो अवार्ड ऑफ कॉन्ट्रैक्ट इसको देने में सही समय अगर हम देखें तो टारगेट हम लेके चलते हैं कि 10 नवंबर, 10 नवंबर 2024 तक ये टाइम लग सकता है, ऐसा मैं, मेरा जहां तक मानना है, क्योंकि बहुत सारी कंपनियों में से टेंडर निकलते हैं और लोग भरते हैं और इस तरीके से प्रक्रिया होती है। तो 10 नवंबर तक ये लग सकता है जो ऑफलाइन एग्जाम कराएगी और फाइनल उसको कॉन्ट्रैक्ट मिलने में। तो 10 नवंबर के बाद जैसे उसको कॉन्ट्रैक्ट मिल जाएगा, उसके बाद फिर मीटिंग शीटिंग होगी, दो चार दस ठो जो भी होनी होगी, फिर डिसाइड होगा डेट वगैरह। तो हो सकता है कि 15 नवंबर या 20 नवंबर के बाद आपका डेट आना शुरू हो जाएगा। अब कहेंगे सर कि इसमें तो ये भी तो समय लगेगा कि पेपर कैसा छपेगा, कॉपी कैसी छपेगी, उमार कैसे छपेगा, क्या सेंटर डिसाइड होगा, कितने अधिकारी होंगे, कितने क्या होंगे, ये सब टेंडर में लिखा हुआ है। कितने बजे पेपर होगा, सारी चीजें इस टेंडर में पहले से ही लिखा हुआ, मैं पढ़ चुका हूं लेकिन मैं आपको बता नहीं सकता, ठीक है, बाकी मैं सब चीज पढ़ चुका हूं। ये सारी चीजें क्लियर हो चुकी हैं कि क्या-क्या चीजें क्या-क्या होंगी, वो सब कुछ क्लियर है। कितने बजे से एग्जाम होगा, कितने चेकिंग होंगे, क्या होंगे, कितना पेमेंट किया जाएगा, कितने लोगों को दिया जाएगा, वो सारी चीजें इस टेंडर में लिखी हुई हैं, ठीक है, मैं सारा पढ़ चुका हूं। और ये सोचना ही नहीं है, जब ये टेंडर लेगा और उसी आधार पे वो तुरंत क्या होगा, कॉन्ट्रैक्ट मिलेगा और काम कराना शुरू कर देगा, पेपर कराना शुरू कर देगा। तो डेट ही सिर्फ डिसाइड उसको करना है। तो ये खैर हमें ऐसा लगता है कि इनकी बातों में सच्चाई है, ऐसा लगता है। वो इसलिए कि भाई ये दिख भी रहा है ना आपको, जो मैं आपको दिखा रहा हूं टेंडर। अब इसमें देरी हो जाए कहीं गवर्नमेंट की तरफ से कुछ ऐसा, तो अलग बात है, ठीक है। बाकी अब बात करते हैं हम टाइपिंग वाले पर। टाइपिंग वाले पर अगर हम बात करें, जो लोग की टाइपिंग वाला मसला रुका हुआ है, तो टाइपिंग वाले का भी टेंडर देखिए इस तरीके से आया हुआ था। टाइपिंग वालों का टेंडर निकला था, टाइपिंग के लिए कंपनी सेलेक्ट करने, एजेंसी का चयन होना था। तो इसमें इनके सारे प्रोसेस हो चुके हैं, देख रहे हैं चारों प्रोसेस हो चुके हैं। अब कॉन्ट्रैक्ट मिलना है, हमको ऐसा लगता है कि कॉन्ट्रैक्ट इसी 5-10 दिन में मिल जाएगा, ठीक है। जो टाइपिंग के लिए कंपनियां जो है वो टेंडर भरी थी, तो इसी महीने में जहां तक है एओसी मिल जाएगा। यहां पर देखिए, यहां पर जो है चार कंपनियां में से दो कंपनियां जो है वो दोनों चीजों के लिए क्वालिफाइड है। देखिए दो कंपनी यहां पे जा रही है, एक इसका और एक इसका। दो कंपनियां दोनों चीज के लिए क्वालिफाइड हैं, और जब दोनों के लिए क्वालिफाइड हैं तो यहां पर इन्हीं दोनों का सिलेक्शन भी हुआ है, ठीक है। बाकी मैं इसमें नहीं है, तो इन्हीं दोनों, एक फर्स्ट नंबर पर और एक सेकंड नंबर पे। तो टाइपिंग वाले भैया एकदम तैयारी जिसकी भी है, जूनियर असिस्टेंट जिसकी भी, वो फिक्स है कि आपका छठ के बाद आपका आ जाएगा डेट, ठीक है। और डेट आएगा तो 10 15 20 दिन का समय मिलेगा, उससे ज़्यादा नहीं मिलेगा। तो I hope ये भी सूचना सही है। तो अब हम यहाँ पर क्लियर बात करते हैं कि जो जेई है, यूपी ट्रिपल एस सी जो जेई है, इसका एग्जाम आप मार्च को टारगेट लेके चलिए। मैं पहले भी बोल रहा था मार्च 2024, अप्रैल मत करिएगा किसी के भी बताने के अनुसार। इसलिए ठीक है, इसलिए कि वैकेंसी पर स्टे भी नहीं है। जब वैकेंसी पर स्टे रहता है तभी चीजें रुकती हैं, ठीक है। और कट ऑफ भी आपका नवंबर के लास्ट में आना शुरू हो जाएगा, अब ये छठ के बाद जब आप आएंगे, ठीक है। तो इतनी सूचनाएं थी और इन सूचनाओं में भी हमें ऐसा लगता है कि सच्चाई है जो सचिव जी ने बताया, ठीक है। तो अभी आप लोग अब तैयारी में लग जाइए, लेकिन हाँ सचिव जी का ये स्पष्ट कहना है कि ज्यादा समय नहीं मिलेगा और एक साथ कैलेंडर नहीं जारी होगा। कैसे जारी होगा? जैसे मान लीजिए चार पांच एग्जाम का कैलेंडर जारी हो गया लास्ट नवंबर में, तो जो दिसंबर में एग्जाम होने हैं उनका कैलेंडर नवंबर में हो सकता है जारी हो जाए, जो जनवरी में होने हैं उनका दिसंबर में जारी हो जाए, जो फरवरी में होने हैं उनका जनवरी में जारी हो जाए, जो आ, मार्च में होने हैं उनका आ, फरवरी में जारी हो जाए। तो इस तरीके से जस्ट पीछे जारी होगा और आगे एग्जाम होगा, पीछे जारी होगा और एग्जाम होगा, बस यही प्रक्रिया चलेगी। और इधर ये सिलेबस तो सबका आ चुका है, किसी का सिलेबस अभी रुका नहीं हमारी जानकारी के अनुसार, ठीक है, आप भी चेक कर सकते हैं। और कट ऑफ आना 2022 पेट वाले का सबका कट ऑफ आ चुका है, सिर्फ मानचित्रकार को छोड़कर, बाकी 23 का सारा कट ऑफ आना है, पेट 23 का, तो वो भी जल्दी ही निकाल देंगे, इनको निकालने में कितना समय लगेगा कट ऑफ, ठीक है। और इस तरीके से पेपर कराएंगे। तो सभी लोग अब पढ़ाई पर लग जाइए, अगर अभी तक आप ढिलाई बरत रहे होंगे या कुछ, तो वो सब छोड़ दीजिए, लग जाइए अब, क्योंकि अब क्लियर है कि मान के चलिए लगभग 90 से हम कहते हैं निन्यानवे परसेंट लगभग क्लियर है कि एग्जाम आपका उधर ही जाएगा, ठीक है, मार्च में, ठीक है। तो बहुत लेट भी ना करिए कि नहीं नहीं वो तो अप्रैल में ही जाएगा, ऐसा नहीं है, क्योंकि छोटे छोटे एग्जाम है और उनको कराने में सिर्फ एक टाइम लगेगा, दो टाइम नहीं, सिर्फ एक टाइम लगेगा, सुबह का शिफ्ट गया, ठीक है। चलिए, तो थैंक यू सो मच, फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। इसके लिए तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि जैसे ही कोई नोटिफिकेशन कोई वीडियो हम डालेंगे आप तक अपडेट मिल जाएगी। और यहां पर जो भी हम अपडेट देते हैं उसका कुछ न कुछ फैक्ट जरूर आपको प्रोवाइड करते हैं कि क्या फैक्ट हो सकता है, नहीं तो न्यूज ही नहीं देते है तो, ठीक है। तो फैक्ट के साथ आपको यहाँ पर जो भी है वो मैं आपको बताया देखकर भी कि क्या बातों में सच्चाई है या नहीं, ठीक है। चलिए, थैंक यू सो मच, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।